Hello friends, welcome back in Defence Academy. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अबाउट SCIENTIFIC INSTRUMENTS। तो ये जो टॉपिक है आपका फिजिक्स सब्जेक्ट का टॉपिक है, जिसमें हम सभी भी इम्पोर्टेंट जो इंस्ट्रूमेंट है उनका आपको क्वेश्चन पेपर जो कि आपका ACT paper number 4 है उसमें इनके फंक्शन से रिलेटेड और इनकी जो यूनिट्स रहती हैं, किस यूनिट में कौन सा आपका इंस्ट्रूमेंट वर्क करता है, उनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर हम सारे इंस्ट्रूमेंट को डिस्कस करेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। साथ ही यहाँ पे डिस्कस करेंगे आपके साथ में कि आप अपने एक महीने में कैसे तैयारी कर सकते हैं to crack the ACC exam. तो सबसे पहले हम बात करते हैं अल्टीमीटर के बारे में। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसका यूज किया जाता है अल्टीट्यूड को मेजर करने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आता है कि अल्टीट्यूड क्या होता है। तो अल्टीट्यूड बेसिकली हाइट रहती है जो कि सी लेवल से एबव कोई पॉइंट है, इसको मेजर किया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि इस पॉइंट का अल्टीट्यूड क्या है। तो एबव सी लेवल इसकी जो हाइट होगी वो इसका क्या हो जाएगा, अल्टीट्यूड। तो अल्टीमीटर का यूज किया जाता है अल्टीट्यूड को मेजर करने के लिए। तो यहाँ पे अल्टीट्यूड क्या है, हाइट है। तो हाइट को किस में मेजर करते हैं हम, मीटर में मेजर करते हैं। तो ये मीटर में मेजर करता है आपका अल्टीट्यूड। नेक्स्ट है आपका अमीटर। तो यहाँ पर जो अमीटर है ये मेजर करता है इलेक्ट्रिक करंट को। तो इलेक्ट्रिक करंट आपको पता होगा इसका जो यूनिट है, एसआई यूनिट करंट का, वो क्या है, एम्पियर। तो ये क्या रहता है, जो आपका सर्किट है उसमें आपका अमीटर सीरीज में ऐड होता है। ये क्वेश्चन आपका आ भी चुका है प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम पेपर में कि आपका अमीटर किसी भी सर्किट में किस तरह से ऐड होता है, तो ये सीरीज में ऐड होता है। और साथ ही यहाँ पर आपका आता है वोल्ट मीटर। तो वोल्ट मीटर का यूज कहाँ होता है, वोल्टेज को मेजर करने के लिए। कोई भी दो एंड है उनके बीच में यदि आपको वोल्टेज मेजर करना है तो वहाँ पर वोल्ट मीटर यूज होगा। और जो आपका वोल्ट मीटर कनेक्ट रहता है ये कनेक्ट रहता है आपका पैरेलल में, ठीक है। तो ये आपको याद रखने वाली बात है। नेक्स्ट आपका आता है अनीमोमीटर। तो यहाँ पर आपका जो अनीमोमीटर है ये मेजर करता है force and velocity of wind. जो भी हवा चल रही है वो किस डायरेक्शन से चल रही है और उसका फोर्स कितना है, ये मेजर किया जाता है एनीमोमीटर के द्वारा। तो ये मैक्सिमम यूज़ किया जाता है मेट्रोलॉजी में। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि मेट्रोलॉजी क्या है। तो जहाँ पर मौसम संबंधित हमको जानकारी मिलती है उसको क्या बोला जाता है, मेट्रोलॉजी। तो वहाँ पर इसको यूज किया जाता है एनीमोमीटर। तो इसका पर्पज़ आपको समझ में आ गया, इसका फंक्शन है force and velocity of wind. Next आपका क्या है, ऑडियोमीटर। तो जो आपकी साउंड है इसकी इंटेंसिटी को यदि मेजर करना है तो उसके लिए आप यूज करेंगे ऑडियोमीटर। और यहाँ पर आपको पता चलना चाहिए कि जो आपका साउंड है इसको मेजर किया जाता है डीबी में, जो कि यूनिट है क्या, डेसिबल।
तो ये सब आपको ऐसा यूनिट एकदम याद रखनी है, साथ ही साथ इनके फंक्शन याद रखने हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है बैरोग्राफ। तो बैरोग्राफ क्या होता है, सबसे पहले आप बात करेंगे यहाँ पर बैरो। तो जहाँ भी बैरो शब्द यूज हो रहा है इसका मतलब वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो बैरोग्राफ है ये क्या करता है, जो आपका कंटिन्यूस रिकॉर्डिंग करता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर का, ठीक है। तो बैरोग्राफ का यूज हो गया continuous recording of atmospheric pressure. Next है बैरोमीटर। तो सेम ये मेजर करेगा आपका क्या, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो आपको याद रखना है कि बैरो शब्द जहाँ आ जाता है वहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ जाता है। जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था अल्टीमीटर के बारे में, तो यहाँ पर जो आपका बैरोमेट्रिक अल्टीमीटर होता है तो वो आपकी जो अल्टीट्यूड है वो देगा किसके अकॉर्डिंग, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर उसको बोला जाएगा बैरोमेट्रिक अल्टीमीटर। नेक्स्ट आपका क्या है, बाइनोकुलर। तो बाइनोकुलर का यूज किया जाता है, जिसे आप क्या बोलते हैं, दूरबीन के नाम से जाना जाता है। तो जो दूर के ऑब्जेक्ट है इनको देखने के लिए बाइनोकुलर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है बोलोमीटर। तो बोलोमीटर का यूज कहाँ किया जाता है, हीट रेडिएशन के लिए। जहाँ कहीं भी हीट का रेडिएट हो रहा है वहाँ पे मेजर करने के लिए आप यूज करेंगे बोलोमीटर। नेक्स्ट आपका इंस्ट्रूमेंट है, उसका नाम है कैलिपर्स। तो जो आपने सुना होगा, यूज भी किया होगा, वर्नियर कैलिपर्स। तो इसका काम क्या है, जो भी इनर या आउटर डायामीटर्स है किसी भी ऑब्जेक्ट का, बॉडीज़ का, उसको मेजर करने के लिए कैलिपर्स का यूज किया जाता है। तो ये डिफरेंट टाइप के होते हैं, वर्नियर कैलिपर्स होता है, डिजिटल कैलिपर्स होता है, ठीक है। तो आपका जैसे ये ऑब्जेक्ट है, इसका इनर डाया निकालना है या फिर आउटर डाया निकालना है, तो इसके लिए यूज किया जाएगा कैलिपर्स। नेक्स्ट है कैलोरीमीटर। तो आपका जो भी रिएक्शंस है, जैसे कि आपका मैकेनिकल रिएक्शन हुआ, इलेक्ट्रिकल या फिर केमिकल, तो वहाँ पे जो भी हीट निकलता है उसको क्वांटिटी कितनी है ये मेजर किया जाता है कैलोरीमीटर के द्वारा। तो calorimeter measures quantity of heat. Next है आपका कैथेटोमीटर। तो ये जो मीटर करता है हाइट, और बेसिकली ये मीटर करता है आपकी जो वर्टिकल हाइट रहती है। तो ये एक SCIENTIFIC INSTRUMENTS है जो कि बहुत ही प्रिसीजन के साथ में यूज किया जाता है। आपके जो भी लीनियर डिस्टेंस है उनको एक्यूरेटली मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्रोनोमीटर। तो क्रोनोमीटर आपका जो भी जहाज़ वगैरह जो कि समुद्र में चलते हैं, वेसल सी, उनके लॉन्गिट्यूड को डिटरमाइन करने के लिए क्रोनोमीटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है कलरीमीटर। तो ये जो आपका कलरीमीटर है वो आपके कलर की इंटेंसिटी को कंपेयर करता है। आपके डिफरेंट टाइप के जैसे सेवन कलर रहते हैं तो उनकी इंटेंसिटी में जो कंपेयर किया जाता है वो किया जाता है कलरीमीटर के द्वारा।
नेक्स्ट आपका है कम्यूटेटर। तो कम्यूटेटर का यूज कहाँ होता है? जैसे आपके घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है वो एसी में आ रही है, ठीक है, उसे डीसी में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए किसका यूज करेंगे? कम्यूटेटर। तो यहाँ पे डायरेक्शन को चेंज किया जाता है इलेक्ट्रिक करंट की, वो किसके द्वारा? कम्यूटर। तो एसी से डीसी में कन्वर्ट या फिर डीसी से एसी में, ये किसका काम है? कम्यूटेटर का। नेक्स्ट जो आपका इंस्ट्रूमेंट है वो क्या है? कायरोमीटर। तो आपको एक जो कायरोमीटर है ये एक टाइप का थर्मोमीटर होता है। तो थर्मोमीटर क्या यूज करता है? टेम्परेचर को यूज करता है। तो जहाँ पर वेरी लो टेम्परेचर रहेगा वहाँ पर थर्मोमीटर यूज किया जाता है। और एक और इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम क्या है? पायरोमीटर। तो पायरोमीटर कहाँ यूज होगा? जहाँ पर हाई टेम्परेचर रहेगा, very high temperature will be measured by pyrometer. और जहाँ पर लो टेम्परेचर है कायरोमीटर, ठीक है। और थर्मोमीटर भी टेम्परेचर को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये कितने लो टेम्परेचर को मेजर करता है? Close to zero degree Celsius. Next जो इंस्ट्रूमेंट है वो क्या है? डायलेटोमीटर। तो यदि आपका कोई भी वॉल्यूम है, सब्सटेंस है, उसमें कुछ भी चेंज आ रहा है, ठीक है, तो वो मेजर किया जाता है डायलेटोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट है आपका डायनेमो। तो डायनेमो क्या इलेक्ट्रिक जनरेटर भी बोला जाता है। जिस तरह से आपको पता होगा जो भी जनरेटर है, डीजी सेट है, वो क्या है? डायनेमो है। ये कन्वर्ट्स करते हैं आपकी जो मैकेनिकल एनर्जी है इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जहाँ भी आपको इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकालनी है तो वहाँ पर डायनेमो यूज होता है। नेक्स्ट है आपका डायनामोमीटर। तो डायनामोमीटर क्या करता है? जो भी आपका फोर्स है, टॉर्क है, इलेक्ट्रिक पावर है, ये मेजर किया जाता है किसके द्वारा? डायनामोमीटर के द्वारा। तो यहाँ पर पिक के साथ में आपको सारे SCIENTIFIC INSTRUMENTS बताए गए हैं जिससे कि आपको माइंड में बने रहें, याद हो जाएंगे आसानी से। सो फ्रेंड, जैसा कि आपके एग्जाम का लास्ट मंथ अभी आ गया है, अब आपके पास टाइम काफ़ी ज़्यादा कम बचा हुआ है। यदि अभी भी आप प्रिपेयर नहीं है तो यहाँ पर defence academy आपके लिए लाई एक सुनहरा मौका। आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा ACC 126 का रिटर्न क्रैश कोर्स, जिसमें आपको चारों सब्जेक्ट की, ऑल सब्जेक्ट की फुल प्रिपरेशन कराई जाएगी। यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाएंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेली नाइट में जो आपकी लाइव क्लासेस है वो कंडक्ट कराई जाती है। यहाँ पे पहले आपको क्लासेस में समझाया जाएगा, उसके बाद आपको पीडीएफ, इस तरह के जो पीडीएफ जो आप यहाँ पे देख रहे हैं कटआउट्स में, ये आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, जहाँ से आप अपने ऑन टाइम पे स्टडी करेंगे। साथ ही यहाँ पे बेनिफिट आपको क्या है कि यहाँ पे आपको पूरे वीडियोस के रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे, जिससे कि आप कोई भी टॉपिक है जिस पे आपको ज़्यादा फोर्स देना है वो आप यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं। ये यहाँ पर देखिए, जैसे कि आपका जो जीमेट पेपर्स होता है उसके सारे रिकॉर्डेड लेसन यहाँ पर आपके लिए प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि हमारे एप्लीकेशन पर आपको मिलते हैं। यहाँ पर आपको का पेपर, ACT, CGAT, सारे पेपर्स के लिए वीडियो रिकॉर्डेड लेक्चर्स, साथ ही साथ पीडीएफ। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि CGAT का full book by Defence Academy publish किया गया है, जिसमें आपके इंपॉर्टेंट CGAT के सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो आप यदि इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड करिए हमारा app Defence Academy ACC NDA। इस पर आप क्लिक करिए स्टोर पर, जहां पर आपको शो होगा हमारा course ACC 126 full written course. इसको यहां से आप परचेस कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड किया जाता है। इस गाइडेंस के लिए आपको कभी भी, जैसे आपको कोई क्लास मिस हो जाता है, यदि आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमें हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है defence academy का ऑफिशियल नंबर 8120745966, इस पर आप हमें कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी भी जो डिटरमाइंड पर्सन है, जो अपनी तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं, वो इंटरेस्टेड पर्सन हमको कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं थ्रू एप्लीकेशन, क्योंकि हम भी हमारा रिजल्ट ख़राब नहीं करना चाहते हैं। लास्ट ईयर हमारे जो भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए थे, जो कि सारे ACC 125 का रिटन एग्जाम क्लियर किए, उनसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि किस तरह की यहाँ पर आपको गाइडेंस दिया जाता है, किस तरह की आपको स्मार्ट स्टडी कराई जा सकती है, जो कि आपको लास्ट मोमेंट में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर हम आपको गारंटी देते हैं within a month you will clear your exam. So thank you friends and wish you very all the best for your exam.